एक तरफ चारों Pandav त्रिगर्तों से लड़ रहे थे और दूसरे तरफ अकेले अर्जुन सारी कौरव सेना से, और उनका सारथी और कोई नहीं उत्तर था, राजकुमार उत्तर। जानते हैं आगे क्या हुआ? SAMPOORN MAHABHARAT KATHA में विराट पर्व। आप सभी से अनुरोध है कि यदि आप इन वीडियोस को लाइक, शेयर या सब्सक्राइब नहीं भी कर सकते तो इन्हें पूरा अवश्य सुनें। वैशंपायन जी कहते हैं, राजन, नपुंसक वेश में रथ पर बैठे हुए नरश्रेष्ठ अर्जुन को, जो उत्तर को रथ पर बिठाकर शमी वृक्ष की ओर जा रहे थे, भीष्म, द्रोण आदि कौरव महारथियों ने देखा। यह देखकर अर्जुन की आशंका होने से वे सबके सब मन ही मन भयभीत हो उठे। उन सब महारथियों को हतोत्साह देख अथवा अद्भुत उत्पातों को भी देखकर शस्त्रधारियों में श्रेष्ठ भरद्वाज नंदन आचार्य द्रोण बोले, इस समय कंकड़ बरसाने वाली प्रचंड एवं रूखी हवा चल रही है। राख के समान रंग वाले अंधकार से आकाश आच्छादित हो रहा है। रुक्ष वर्ण वाले अद्भुत बादल भी दृष्टिगोचर हो रहे हैं। मयानों से अनेक प्रकार के शस्त्र निकल रहे हैं। दिशाओं में आग सी लग रही है और उनमें से भयंकर गीदड़ियां चित्कार करती हैं। घोड़े आंसू बहाते हैं और रथों की ध्वजाएं बिना हिलाए ही हिल रही हैं। यहाँ जैसे जैसे बहुत से रूप और लक्षण दिखाई दे रहे हैं, उनसे यह सूचित होता है कि कोई महान भय उपस्थित होने वाला है। अतः आप सब लोग सावधान हो जाएं। आप लोग अपने आप की रक्षा तो करें ही, सेना का भी व्यूह बना लें। युद्ध में बहुत बड़ा नरसंहार होने वाला है, उसकी प्रतीक्षा करें और इस गौधन की भी रखवाली करते रहें। नपुंसक वेश में ये समस्त शस्त्रधारियों में श्रेष्ठ महान धनुर्धर वीर अर्जुन ही आ गए हैं, इसमें संदेह नहीं। गंगानंदन, जिनकी ध्वजा पर हनुमान जी विराजमान होते हैं, एक वृक्ष का नाम अर्जुन ही जिनका नाम है, और जो इंद्र के पुत्र हैं, वे किरीटधारी धनंजय ही नारी वेश धारण किए यहाँ आ रहे हैं। ये जिसको जीतकर आज हमारे इन गांव को लौटा ले जाएंगे, उस अर्जुन की रक्षा कीजिए।
ये वे ही शत्रुओं को संताप देने वाले महापराक्रमी सव्यसाची अर्जुन हैं, जो सामना होने पर संपूर्ण देवताओं तथा असुरों के साथ भी बिना युद्ध किए पीछे नहीं लौट सकते। कौरवों, साक्षात इंद्र ने भी इन्हें अस्त्र विद्या की शिक्षा दी है। युद्ध में कुपित होने पर ये साक्षात इंद्र के समान पराक्रम दिखाते हैं। तुम लोगों ने इन शूरवीरों को वन में अनुचित कलेश पहुंचाया है। मुझे इनका सामना करने वाला कोई योद्धा यहाँ नहीं दिखाई देता। सुना है हिमालय पर्वत पर किरात वेश में छिपे हुए साक्षात भगवान शंकर को भी अर्जुन ने युद्ध में संतुष्ट किया था। कर्ण ने कहा, आचार्य, आप सदा हमारे सामने अर्जुन के गुणों की श्लाघा करते रहते हैं, परंतु अर्जुन मेरी और दुर्योधन की सोलहवीं कला के भी बराबर नहीं है। दुर्योधन ने कहा, राधानंदन, यदि यह अर्जुन है तब तो हमारा काम बन ही गया। अंगराज, अब ये Pandav पहचान लिए जाने के कारण फिर बारह वर्षों तक वन में भटकेंगे, और यदि ये नपुंसक वेश में कोई दूसरा ही मनुष्य है तो इसे अत्यंत तीखे बाणों द्वारा अभी इस भूतल पर मार गिराऊंगा। वैशंपायन जी कहते हैं, परंतप धृतराष्ट्रपुत्र दुर्योधन के ऐसा कहने पर भीष्म, द्रोण, कृप और अश्वत्थामा ने उसके इस पराक्रम की बड़ी प्रशंसा की। वैशंपायन जी कहते हैं, जन्मेजय उस शमी वृक्ष के समीप पहुंचकर अर्जुन ने विराट कुमार उत्तर को सुकुमार तथा युद्ध की कला में पूर्णतः कुशल न जानकर उससे कहा, उत्तर, मेरी आज्ञा से तुम शीघ्र इस वृक्ष पर चढ़कर वहां रखे हुए धनुष उतारो, क्योंकि तुम्हारे ये धनुष मेरे बाहुबल को नहीं सह सकेंगे, कोई भारी कार्यभार नहीं उठा सकेंगे अथवा बड़े बड़े गजराजों का नाश करने में भी ये काम न दे सकेंगे। इतना ही नहीं, यहाँ शत्रुओं पर विजय पाने के लिए युद्ध करते समय ये मेरे बाहु विक्षेप को भी नहीं संभाल सकेंगे। शत्रुओं को संताप देने वाले महाबाहु उत्तर, तुम्हारे ये सभी अस्त्र शस्त्र अत्यंत सूक्ष्म, छोटे और कोमल हैं। इनके द्वारा यहाँ विजय दिलाने वाला पराक्रम नहीं किया जा सकता। इसलिए भूमिंजय, पत्तों से सुशोभित इस शमी वृक्ष पर शीघ्र चढ़ जाओ। इस पर युधिष्ठिर, भीम, अर्जुन और नकुल सहदेव इन सब पांडवों के धनुष रखे हुए हैं।
उन शूरवीरों के ध्वज, बाण और दिव्य कवच भी यही हैं। यही अर्जुन का वह महान शक्तिशाली गांडीव धनुष भी है, जो अकेला ही एक लाख धनुषों के समान है। यह राष्ट्र की वृद्धि करने वाला है, परिश्रम को सहने में समर्थ और ताड़ के समान अत्यंत विशाल है। संपूर्ण आयुधों में यह सबसे बड़ा है और शत्रुओं को विशेष पीड़ा देने वाला है। यह सोने को गलाकर बनाया गया दिव्य, सुंदर, विस्तृत तथा वर्ण रहित अर्थात नित्य नूतन है। यह भारी से भारी वहन करने में समर्थ है, भयंकर और देखने में मनोहर है। ऐसे ही युधिष्ठिर, भीम, अर्जुन तथा नकुल सहदेव के भी सब धनुष प्रबल और सुदृढ़ हैं। उत्तर बोला, मैंने तो सुन रखा था कि इस वृक्ष में कोई लाश बंदी है। ऐसी दशा में मैं राजकुमार होकर अपने हाथ से उसका स्पर्श कैसे कर सकता हूं? एक तो मैं क्षत्रिय, दूसरे महान राजकुमार तथा तीसरे मंत्र और यज्ञों का ज्ञाता एवं सत्पुरुष हूं। अतः मुझे ऐसी अपवित्र वस्तु का स्पर्श करना उचित नहीं है। बृहन्नले, यदि मैं शव का स्पर्श कर लूं तो मुर्दा ढोने वालों की भांति अपवित्र हो जाऊंगा। फिर तुम मुझे व्यवहार में लाने योग्य शुद्ध कैसे कर सकोगी? बृहन्नला ने कहा, राजेंद्र, तुम इन धनुषों को छूकर भी व्यवहार में लाने योग्य और पवित्र ही रहोगे। डरो मत, ये केवल धनुष हैं, इनमें कोई शव नहीं है। राजकुमार, तुम मनस्वी पुरुषों के उत्तम कुल में उत्पन्न और मत्स्य नरेश के पुत्र हो। भला मैं तुमसे कोई निंदित कर्म कैसे करवा सकती हूँ? वैशंपायन जी कहते हैं, जन्मेजय अर्जुन के ऐसा कहने पर कुंडलधारी विराट पुत्र उत्तर विवश हो रथ से कूदकर शमी वृक्ष पर चढ़ गया। तब रथ पर बैठे हुए शत्रुनाशक पृथापुत्र धनंजय ने शासन के स्वर में कहा, इन धनुषों को जल्दी वृक्ष से नीचे उतारो और इन सबका पत्र में वेष्टन भी शीघ्र हटा दो। तब उत्तरा ने विशाल वक्षस्थल वाले पांडवों के बहुमूल्य धनुषों को वृक्ष के नीचे ले आकर उन पर जो पत्तों के वेष्टन लगे थे उन्हें खोलकर हटाया। फिर उन धनुषों तथा उनकी डोरियों को सब ओर से खोलकर अर्जुन के पास ले आया। उसमें अन्य चार धनुषों के साथ रखे हुए गांडीव धनुष को उत्तर ने देखा।
वेष्टन खोलने पर उन सूर्य के समान तेजस्वी धनुषों की प्रभा चारों ओर फैल गई। जैसे उदय होने पर ग्रहों का दिव्य प्रकाश सब ओर छा जाता है। जम्भाई लेने के लिए मुंह खोले हुए विशाल सर्पों की भांति उन धनुषों का रूप देखकर उत्तर के शरीर में रोमांच हो आया और वह क्षण भर में भय से उद्विग्न हो गया। राजन, तदनंतर उन प्रभापूर्ण विशाल धनुषों का स्पर्श करके विराट पुत्र उत्तर ने अर्जुन से इस प्रकार कहा, बृहन्नले, जिस पर सोने की सौ फुल्लियां जड़ी हैं, जिसके दोनों सिरे बहुत ही मजबूत और चमकीले हैं, यह उत्तम धनुष किस यशस्वी वीर का है, जिसकी पीठ पर सोने के प्रकाशमान हाथी सुशोभित हो रहे हैं तथा जिसके दोनों किनारे बड़े सुंदर और मध्य भाग बहुत ही उत्तम है। यह श्रेष्ठ धनुष किसका है, जिसके पृष्ठ भाग में शुद्ध सुवर्ण के बने हुए लाल पीले रंग वाले साठ इंद्रगोप अर्थात वीर बहुटी नामक कीट पृथक पृथक शोभा पा रहे हैं। यह उत्तम धनुष किसका है, जिसमें परस्पर सटे हुए तीन सुवर्णमय सूर्य चिन्ह प्रकाशित हो रहे हैं, जो तेज से मानो प्रज्वलित है। यह उत्तम धनुष किसका है, जिस पर तप्त सुवर्ण भूषित मीने के पतंगे शोभा पा रहे हैं तथा जो उत्तम वर्ण की मणियों से जटित होने के कारण विचित्र दिखाई देता है। यह उत्तम धनुष किसका है? यह जो सोने के तरकस में सहस्त्रों नाराज रखे हुए हैं, जिनके सब ओर विशेषतः अग्रभाग में सोने का पानी चढ़ा है तथा जो सबके सब पंख वाले हैं, ये किसके उपयोग में आते हैं? ये मोटे मोटे विपाट अर्थात स्थूल दंड वाले बाण विशेष किसके हैं? इनमें गिद्ध की पांखें लगी हुई हैं। इन बाणों को पत्थर पर रगड़कर तेज किया गया है। इनके रंग हल्दी के समान है और अग्रभाग बहुत ही सुंदर है। कारीगरों ने इन पर भी खूब पानी चढ़ाया है। ये सब के सब लोहे के ही बाण हैं, अर्थात इनमें नीचे काटकर डंडा नहीं लगा। जिस पर पांच सिंहों के चिन्ह हैं, ऐसा वह काले रंग का धनुष किसका है? यह तो सुअर के कान के समान नोक वाले दस बाणों को एक साथ धारण कर सकता है।
ये जो शत्रुओं का रक्त पीने वाले मोटे, विशाल तथा अर्धचंद्राकार दिखाई देने वाले सात सौ नाराज़ रखे हुए हैं, यह किसके हैं? जिनके पूर्वार्ध भाग तोते की पांख के समान रंग वाले और उत्तरार्ध भाग सुवर्ण में पंख से युक्त एवं पीले हैं, जो पत्थर पर घिसकर तेज किए हुए और लोहे के बने हैं। ऐसे ये सुंदर पांख वाले बाण किसके हैं? जिसके पृष्ठभाग में मेंढकी का चित्र है और जिसका मुख भाग भी मेंढकी के मुख सा बना हुआ है। ऐसा यह भारी भार सहन करने में समर्थ दिव्य और शत्रु मंडली के लिए भयंकर विशाल खड्ग किसका है? जो बाघ के चमड़े की बनी हुई मयान के भीतर रखा गया है, जो सुवर्ण चित्रित और शत्रु के लिए असह्य है, जिसका अग्रभाग भी बहुत ही सुंदर है, जिसकी मयान पर चित्रकारी की हुई है, जो घुंघरूदार और विशाल है। वह सोने की मूठ वाला दिव्य एवं अत्यंत निर्मल खड़ग किसका है, जिसे गौचर्म की मयान में रखा गया है, जो निषेध देश का बना हुआ है, जिसे कोई तोड़ नहीं सकता, जो भारी भार सह सकता है। वह सोने की मूठ वाला विमल खड्ग किसका है, जिसे बकरे के चमड़े की बनी हुई मयान में रखा गया है, जो सोने की मूठ से युक्त और सुवर्ण भूषित स्वरूप वाली है। वह उचित लंबाई, चौड़ाई एवं आकृति वाली आकाश के समान नीलोज्वल एवं पानीदार तलवार किसकी है, जो अग्नि के समान प्रकाशमान एवं आग में तपाए शुद्ध सुवर्ण की बनी हुई मयान में सुरक्षित, भारी, पानीदार तथा तीस अंगुल से बड़ा है, जो सुवर्ण बिंदुओं से विभूषित तथा काले रंग का है, जिसे शत्रु काट नहीं सकते, जिसका स्पर्श सर्प के समान है, जो शत्रु के शरीर को चीर डालने वाला, भारी भार सहन करने में समर्थ, दिव्य एवं शत्रु के लिए भयदायक है। यह खड़ग किसका है? बृहन्नले, मैंने जो पूछा है उसे ठीक ठीक बताओ। ये सब महान अस्त्र शस्त्र देखकर मुझे बड़ा आश्चर्य हो रहा है। बृहन्नला बोली, राजकुमार, तुमने पहले जिसके विषय में मुझसे प्रश्न किया, वही यह अर्जुन का विश्वविख्यात गांडीव धनुष है, जो शत्रुओं की सेना के लिए काल रूप है। यह सब आयुधों से विशाल है। इसमें सब और सोना मड़ा है। यही उत्तम आयुध गांडीव अर्जुन के पास रहा करता था।
यह अकेला ही एक लाख धनुषों की बराबरी करने वाला तथा अपने राष्ट्र को बढ़ाने वाला है। पृथापुत्र अर्जुन इसी के द्वारा युद्ध में मनुष्यों तथा देवताओं पर विजय पाते आ रहे हैं। हल्के गहरे अनेक प्रकार के रंगों से इसकी विचित्र शोभा होती है। यह चिकना, चमकदार और विस्तृत है। इसमें कहीं कोई चोट का चिन्ह नहीं आया है। देवताओं, दानवों तथा गंधर्वों ने इसका बहुत वर्षों तक पूजन किया है। पूर्व काल में ब्रह्मा जी ने इसे एक हज़ार वर्षों तक धारण किया था। तदनंतर प्रजापति ने 503 वर्षों तक इसे अपने पास रखा। फिर इंद्र ने पचासी वर्षों तक इसे अपने पास रखा। इंद्र के बाद सोम ने 500 तथा राजा वरुण ने 100 वर्षों तक इसे धारण किया। तत्पश्चात श्वेतवाहन अर्जुन पैंसठ वर्षों से इसे धारण करते चले आ रहे हैं। यह सर्वोत्तम धनुष देखने में बड़ा ही मनोहर है। इसके द्वारा महान पराक्रम प्रकट होता है। अर्जुन को यह महादिव्य धनुष साक्षात वरुण देव से प्राप्त हुआ था तथा दूसरा देवताओं और मनुष्यों में पूजित उत्कृष्ट रूप धारण करने वाला धनुष भीमसेन का है, जिसके दोनों किनारे बड़े सुंदर हैं और मध्य भाग में सोना मड़ा हुआ है। यह वही धनुष है जिससे शत्रु को संताप देने वाले कुंती कुमार भीमसेन ने संपूर्ण प्राची दिशा पर विजय पाई थी। उत्तर, जिसके ऊपर इंद्रगोप अर्थात बीर बहुटी नामक कीटों का चित्र है और जो देखने में मनोहर है, वही ये उत्तम धनुष राजा युधिष्ठिर का है, जिसमें सुवर्ण के बने हुए प्रकाशपूर्ण सूर्य प्रकाशित हो रहे हैं और जो तेज से जाजुल्यमान जान पड़ते हैं। वही ये नकुल का आयुध है, जिसके ऊपर सुवर्ण जटित मीने के पतंगे सुशोभित हैं। वही ये माद्रीनंदन सहदेव का धनुष है। विराट पुत्र, ये जो छुरे के समान मज़बूत और चमकीले बाण हैं, जिनमें पंख लगे हुए हैं और जो सांपों के विष के समान प्रभाव रखते हैं, ये सब अर्जुन के ही हैं। ये युद्ध में तेज से प्रकाशित होकर बड़ी तेज़ी से शत्रु पर आघात करते हैं। रण में शत्रु पर बाण वर्षा करने वाले वीरों के लिए इन बाणों का काटना असंभव है।
ये जो मोटे, विशाल और अर्धचंद्राकार दिखाई देते हैं, ये भीमसेन के तीखे बाण हैं, जो शत्रुओं का संहार कर डालते हैं। ये हल्दी के समान रंग वाले और सुनहरी पंखों से सुशोभित हैं। इन्हें पत्थर पर रगड़कर तेज किया गया है, जिस पर पाँच सिंहों के चिन्ह हैं। वही ये नकुल का कलाप अर्थात तर्कस है, जिससे उन्होंने युद्ध में संपूर्ण पश्चिम दिशा पर विजय पाई थी। उस समय बुद्धिमान माद्रीपुत्र नकुल के पास यही कलाप था। और ये जो सूर्य के समान आकृति वाले चमकीले बाण हैं, इनके द्वारा संपूर्ण शत्रु समूह का विनाश होता है। विचित्र क्रिया शक्ति से संपन्न ये सभी बाण बुद्धिमान सहदेव के हैं। ये जो तीखे, पानीदार, मोटे और बड़ी बड़ी पांखों वाले तीन पर्वों के बाण हैं और जिनकी पांखें सोने की बनी हुई हैं, ये सब राजा युधिष्ठिर के महान शर हैं, जिसके पृष्ठभाग में मेंढकी का चित्र है और जिसका मुख भाग भी मेंढकी के मुख के समान ही बना है। यह विशाल खड्ग अर्जुन का है। यह युद्ध भूमि में भारी आघात को सह सकने में समर्थ और मज़बूत है। जिसकी मयान व्याघ्र चर्म की बनी हुई है, वह महान खड्ग भीमसेन का है। यह भी गुरुतर भार सहन करने वाला एवं दिव्य शत्रुओं के लिए भयंकर है, जिसकी धार सुंदर एवं पतली है, जिसकी मयान विचित्र और मूठ सोने की है। यह तीस अंगुल से बड़ा सर्वोत्तम खड्ग परम बुद्धिमान कुरुनंदन धर्मराज का है, जो बकरे के चमड़े की बनी हुई मयान में बंद है तथा नाना प्रकार के युद्धों में शस्त्रों का भारी आघात सहन करने में समर्थ और मज़बूत है। यही वह नकुल का खड्ग है और यह जो गौचर्म की मयान में रखा गया है, यह सहदेव का विशाल खड्ग है। इसे सब प्रकार के आघात, प्रत्याघात सहने में समर्थ और सुदृढ़ समझो। कितनी विचित्र बात है। विराट पर्व के मध्य में सभी पांडवों के अस्त्र और शस्त्रों का इतना बारीकी से विश्लेषण किया गया था। जानते हैं आगे क्या हुआ अगले अध्याय में। आप सभी को कोटि कोटि साधुवाद, आपने इन वीडियोस को इतना प्रेम दिया। नमस्कार, मैं Abha Sharma Jawas. यदि आपको मेरा ये प्रयत्न सराहनीय लगा हो तो मुझे सब्सक्राइब करके प्रोत्साहित करें।